How do I learn to speak English if I don't have people whom I could speak with? मैं इंग्लिश बोलना कैसे सीखूं अगर मेरे पास लोग नहीं हैं जिनके साथ मैं इंग्लिश में बात कर सकूँ? ये शिकायत, ये क्वेश्चन एक स्टूडेंट ने पूछा और लगभग ये शिकायत, ये क्वेश्चन आप सभी के मन में है, क्योंकि हम सभी के साथ एक ही प्रॉब्लम है कि हमारे आसपास ऐसे लोग नहीं हैं जिनके साथ हम इंग्लिश में बात कर सकें। तो गाइस, मैं आपको एक बात कहना चाहूंगा, 18-20 साल पहले जब मैंने इंग्लिश बोलने की शुरुआत की थी तो मेरे साथ भी यही प्रॉब्लम थी और इस दुनिया के हर हिंदी मीडियम बैकग्राउंड के बच्चे के साथ यही प्रॉब्लम है जो आपके साथ है कि उनको माहौल नहीं मिलता, उनके आसपास लोग नहीं हैं। लेकिन एक बात हमेशा याद रखिए, अपनी ज़मीन खुद तैयार करनी पड़ती है। कोई खैरात में, कोई फ्री में किसी को कुछ नहीं देता। कोई आकर के आपको माहौल दे दे और कहो ले इंग्लिश सीख ले, ऐसा कभी नहीं होने वाला है। आपको ये माहौल खुद बनाना होगा। तो आज के वीडियो में English speaking course day 3 में इस माहौल को हम खुद बनाएंगे। तो आप सभी से मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को ध्यान से देखिएगा। जो मैं बताऊं उस काम को आपको करना भी है, इंप्लीमेंट करना है अपनी डे टू डे लाइफ में। मैं गारंटी से कह सकता हूं माहौल क्रिएट होगा, आप खुद करेंगे। पहले अपने मुंह से इंग्लिश बोलने की शुरुआत करनी है, भले ही लोगों के साथ नहीं पर खुद के साथ, ठीक है। यह हम काम करेंगे। लेकिन उससे पहले पिछले वीडियो में डे 2 में मैंने आपको एक सेंटेंस दिया था और आपसे कहा था कि इसे रिकॉर्ड करो, अपनी आवाज रिकॉर्ड करो और उसके बाद मुझे भेजो। तो वो क्या सेंटेंस था, देखिए ये था वो सेंटेंस होमवर्क डे 2 का। She doesn't know how to speak even a single sentence of English today, but she's sure and optimistic to learn this language within only 3 months. मैंने आपको बताया भी था कि कैसे बोलना है और फिर इसे रिकॉर्ड करना है वॉइस को और सेंड करना है ईमेल आईडी पे। सबसे पहली बात तो ये गाइस, 2 लाख से ज्यादा स्टूडेंट्स ने वीडियोस को देखा है, लेकिन केवल 10,000 के करीब, 10,000 प्लस रिकॉर्डिंग्स मेरे पास में रिसीव हुई। तो सबसे बड़ी बात यह है कि एक तरफ तो हम ये सोचते हैं कि हम इंग्लिश बोलना सीखें, लेकिन जब आपसे एक टीचर ये कहता है कि होमवर्क करिए और मुझे भेजिए ताकि मैं आपकी वॉइस को सुनूं और आपको फीडबैक दूं। हालांकि एक बात मैं ज़रूर कहूंगा, देखिए बहुत सारे लोगों को फीडबैक देना तो मेरे लिए पॉसिबल नहीं था। मैंने रैंडमली करीब 500 लोगों को फीडबैक दिया, लेकिन मैं इस फीडबैक को आपके साथ शेयर करता हूं, आप खुद देख सकते हैं कि आपकी क्या मिस्टेक है। सबसे पहले आपको मैं एक ऑडियो सुनाता हूं, है ना। एक स्टूडेंट की ऑडियो देखिए, आप सुनिए और खुद देखिए कि क्या मिस्टेक हुई है। तो सेंटेंस आपके सामने है, आप सेंटेंस पे नजर रखिए और ऑडियो को सुनिए और खुद एनालाइज करिए।
She doesn't know how to speak even a single sentence of English today, but she is sure and optimistic to learn this language within only three months.
ये ऑडियो जो आपने अभी सुनी, ये ऑडियो मुझे भेजी है अमित बोबोंगा ने, और मैं अप्रिशिएट करता हूँ जो भी व्यक्ति फीडबैक, जो भी व्यक्ति होमवर्क को कंप्लीट करता है, मैं उसको अप्रिशिएट ज़रूर करता हूँ, क्योंकि मेहनत तो की है, है ना, बोलने में मेहनत तो की है, लेकिन गलतियाँ भी हुई हैं। गलतियाँ कहाँ कहाँ पे हुई हैं, जैसे शी, शी को सी बोल दिया गया, कोई बात नहीं। अमित को मैं ये रिक्वेस्ट भी करूंगा, सजेस्ट भी करूंगा कि पिछली वीडियो को, डे टू की वीडियो को एक बार फिर से देखो और सी, सीटी वाला स, सी, स, और शी, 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 श, इस वाले श के बीच का डिफरेंस समझो और प्रैक्टिस करो। सेंटेंस को बार-बार बोलने की कोशिश करो, स्पीड भी बढ़ाओ, प्रैक्टिस से होगा। तो सी नहीं बोलना है, शी बोलना है। दूसरी मिस्टेक यहां पर जो देखी मैंने, स्पीक की जगह पे स्पीक कहा, इसका मतलब आपका ई का साउंड भी प्रॉब्लम है, इस पे आपको वर्क करना होगा। इसके अलावा यहां पर तो मिस्टेक हुई ही है, ये भी मिस्टेक हुई है, आपने इसे श्योर की जगह श्योर कहा है, यानी कि आपका स और श ये साउंड क्लियर नहीं है, और हाफ ये हाफ स वाला ई, ई से शुरू होने वाले वर्ड जैसे स्पीक, स्माइल, स्टाइल, इनमें भी प्रॉब्लम है। इसके अलावा ऑप्टिमिस्टिक को ऑप्टिमिस्टिक कहा है, और टू, टू की जगह आपने क्या कहा, टू, टू नहीं, टू लर्न, टू तो वो अलग होता है, वो तो ये वाला होता है टी डबल ओ टू, ये क्या है, टू, टू लर्न। और एक मिस्टेक और हुई है, ये ओनली, मैंने आपसे कहा था, सभी को कहा था कि ये ओनली है, जैसा कि मिस्टेक लगभग सभी करते हैं। अमित ने भी इसे कहा ओनली, ओनली नहीं ओनली। तो मैंने जितनी भी ऑडियो सुनी, कुछ ऑडियोज अच्छी भी हैं जिनमें एक भी मिस्टेक नहीं है, उन्हें मैं अप्रिशिएट करता हूं, सबका नाम तो नहीं ले सकता, लेकिन जिन स्टूडेंट्स ने मिस्टेक की हैं, लगभग कई मैंने मेल्स के रिप्लाई किए हैं, कोशिश करूंगा कुछ और भी करूं, लेकिन आप ये जान लीजिए कि पिछले वीडियो में मैंने आपको प्रोनाउंसिएशन बताई है, तो मुझे नहीं लगता है कि अगर आप उस वीडियो को ढंग से देख लें, पूरा देख लें, तो आपको कोई भी कंफ्यूजन होने वाला है कि गलती आपको खुद समझ में आएगी।
तो फिलहाल आगे बढ़ते हैं। आज डे थ्री में मैंने आपसे कहा था कि हम माहौल बनाएँगे, कैसे बनाएँगे। आज के बाद आप जब भी अपनी डे टू डे लाइफ में कोई काम कर रहे होंगे, कोई भी काम, आप दिन भर हजारों काम करते हैं, आप कोई भी काम कर रहे होंगे तो उस काम को इंग्लिश में बता रहे होंगे कि मैं क्या कर रहा हूं। कैसे बता रहे होंगे? जैसे मान लीजिए आप चादर बिछा रहे हैं तो आप बता रहे होंगे I am laying the bed sheet. English में, हिंदी में नहीं बोल रहे होंगे मैं चादर बिछा रहा हूं, और सोच नहीं रहे होंगे बल्कि मुंह से निकाल रहे होंगे इंग्लिश के वर्ड्स, आप बोल रहे होंगे। मैं कालीन बिछा रहा हूं, मान लीजिए आप कालीन बिछा रहे हैं तो आप अपने आप से क्या बोल रहे हैं? मैं कालीन बिछा रहा हूं, हिंदी में नहीं इंग्लिश में, I am laying the carpet. अगर आपको लगता है कि ये काम करने से इंग्लिश आप नहीं सीख पाएंगे तो आप गलत सोच रहे हैं, और अगर आपको लगता है कि आप ये काम नहीं कर पाएंगे तो कोई भी English speaking कोर्स आपको इंग्लिश बोलना नहीं सिखा सकता, ये मेरी गारंटी है। मैं चाहता हूं कि मेरे गांव के, मेरे जितने, मेरे देश के जितने भी गांव हैं, वहां जितने भी बच्चे हैं जिनको लगता है कि वो कुएं में मेढक की तरह हो गए हैं, उनको इंग्लिश बोलना नहीं आ रहा क्योंकि उनके आसपास माहौल नहीं है, मैं कहता हूं माहौल क्रिएट करिए, करना ही होगा, अपनी जमीन खुद बनानी होगी। तो मैं इस तरह के हंड्रेड सेंटेंसेस, हंड्रेड एक्टिविटीज आज आपको बताने वाला हूं। आपको आज से ही शुरुआत करना है। जब आप इन कामों को कर रहे होंगे तो आप रिलेट करेंगे, उस समय आपको इन इंग्लिश सेंटेंसेस को बोलना है। 99 भी नहीं, पूरा 100% रिजल्ट चाहिए। तो एक एक सेंटेंस को ध्यान से देखिए, एक भी सेंटेंस आपको मिस नहीं करना है। तो पहला सेंटेंस आपके सामने, मैं चादर बिछा रहा हूं, कैसे कहेंगे? मैंने आपको बताया I am. अच्छा, ये I am ही कहना है, I am नहीं कि I am नहीं, I am नहीं, I am, I am. जैसा मैं बोल रहा हूं बिल्कुल वैसे ही आपको बोलना है। ले मतलब होता है बिछाना, लेइंग द बेडशीट। मान लीजिए आप चादर बिछाने के बजाय किसी और चीज को बिछा रहे हैं, जैसे कि आप कालीन बिछा रहे हैं, तो कालीन बिछा रहे हैं तो क्या कहेंगे? I am laying the carpet. Carpet का मतलब होता है कालीन या फिर दरी, दरी जो आप बिछाते हैं। अगर मान लीजिए आप कंबल बिछा रहे हैं तो कंबल को क्या कहते हैं? ब्लैंकेट। मान लीजिए आप रजाई बिछा रहे हैं तो रजाई को क्या कहते हैं? क्विल्ट। तो जो भी आप बिछा रहे हैं उसके बारे में ऐसे बताना है, लेकिन हमेशा क्या कहना है? I am laying, I am laying this, I am laying that. मैं पौधों को पानी दे रहा हूं, I am, पानी देने को वाटर करना कहते हैं।
I am watering the plants. Plants मतलब होते हैं पौधे। मान लीजिए आपके घर में एक बड़ा सा पेड़ है और आप उस पेड़ को पानी दे रहे हैं, तो यहाँ पर प्लांट्स की जगह ट्री कह दीजिए। I am watering the tree. ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस, मैं पौधों पर पानी छिड़क रहा हूँ। छिड़कने के लिए आप क्या कहेंगे? I am, छिड़कने को कहते हैं स्प्रिंकल। धीरे धीरे सब याद हो जाएगा। अगर आप इस एक्टिविटी को ना भी कर रहे होंगे तो भी करिए। आपके घर में कोई पौधा दिख जाए, कोई छोटा सा पेड़ दिख जाए, उस पर इस तरह से पानी छिड़किए और बोलिए I am sprinkling water on the, यहाँ पर बोला पौधों पर, ऑन द प्लांट्स। आप पेड़ पे कर रहे हैं तो ट्री कह दीजिए। ठीक है, एक बात और, आपने कभी देखा होगा एक स्प्रे सा होता है, जैसे आप बालों पे पानी छिड़कते हैं तो जो नाई बालों पे पानी छिड़कता है तो वो स्प्रिंकल ही करता है, उसे आप स्प्रिंकलिंग कह सकते हैं, लेकिन आप उसे स्प्रेइंग भी कह सकते हैं क्योंकि स्प्रे कर रहा है वो एक तरह से स्प्रेइंग। तो ये आपकी चॉइस है, आप कुछ भी बोल सकते हैं। लेकिन जब आप इस तरह से छिड़क रहे होते हैं पानी तो आप कहते हैं स्प्रिंकल करना। तो आप कहेंगे I am sprinkling water on the plants. मैं अपने बालों पर पानी छिड़क रहा हूं, तो ऐसे में आई एम स्प्रिंकलिंग वाटर, यहां तक तो बिल्कुल सेम है। कहां छिड़क रहा हूं? बालों पर, ऑन माय हेयर. हेयर मतलब बाल। इन सभी सेंटेंसेस को आपको नोट करने की जरूरत नहीं है। वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा कहां पर मैंने इन सेंटेंसेस को आपके लिए लिख कर रखा है। आपको जाना है और वहां पर उन्हें देखना है, और जब टाइम मिले आप इसे अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिए। नेक्स्ट सेंटेंस, मैं अपनी आंखों पर छींटे मार रहा हूं। आज के बाद जब भी आप सुबह, शाम, दोपहर कभी भी अपनी आंखों पे छींटे मारें, आंखों पे या चेहरे पे, तो जहां भी छींटे मार रहे हैं आप, तो अगर आप अपनी आंखों पे छींटे मार रहे हैं तो आपको बोलना है इस सेंटेंस को अपने मुंह से क्या, I am, छींटे मारने को कहते हैं स्प्लैश करना। आई एम स्प्लैशिंग, क्या मार रहा हूं? छींटे मार रहा हूं। किसके छींटे होते हैं? पानी के होते हैं। आई एम स्प्लैशिंग वाटर, पानी स्प्लैश कर रहा हूं अपनी आंखों पर, ऑन माय आईज। थोड़ा सा सीक्वेंस गड़बड़ हो गया, ऑन माय आईज, कोई बात नहीं, ठीक है। ये है सेंटेंस। मैं गमलों में पानी डाल रहा हूं। I am, अब देखिए गमलों में जो पानी आप डाल रहे हैं और यहां पर जो आप पानी दे रहे थे, ये दोनों चीजें लगभग एक जैसी हैं। पानी देने को वाटर करना कहते हैं, लेकिन जब आप किसी ग्लास में पानी को ऐसे डालते हैं यानी उड़ेलते हैं एक तरह से, तो इसे कहते हैं पोर। आप यहां पर पोर वर्ड का यूज कर सकते हैं क्योंकि गमला एक तरह का ग्लास है। तो किसी भी ग्लास में, किसी वेसल में जब आप पानी डालें, किसी भी लिक्विड को, चाय डालें कप में, जैसे यहाँ पर देखिए मैं कप में चाय डाल रहा हूँ, तो ऐसे में आपको पोर वर्ड का यूज करना चाहिए। मैं गमलों में पानी डाल रहा हूँ, I am pouring, I am pouring water. अब गमले में जब पानी जा रहा है ना, तो वो एक एनक्लोज्ड स्ट्रक्चर के अंदर घुसता है। ऐसे में इनटू का यूज आपको करना है। मैं कहूँगा ग्रामर पे आपको नहीं जाना है, जैसा मैं सेंटेंस बता रहा हूँ बिल्कुल वैसा ही आपको बोलना है। मैं गमलों में पानी डाल रहा हूँ, I am pouring water into the pots. गमलों को पॉट कहते हैं, पॉट्स। मैं ग्लास में पानी डाल रहा हूँ, I am pouring water, ठीक है, इनटू किसमें, ग्लास, इनटू द ग्लास। इसे कभी भी गिलास नहीं कहना है, इसे हमेशा क्या कहना है, ग्लास, ग्लास। मैं कप में चाय डाल रहा हूँ, I am pouring water into the cup. मैं कढ़ाई में तेल डाल रहा हूँ। अच्छा, यहाँ पर एक चीज थोड़ा सा मिस्टेक हो गई, मैं कप में चाय डाल रहा हूँ तो मैं डाल रहा हूँ आई एम पोरिंग चाय, चाय यानी कि टी, वाटर नहीं बल्कि tea, tea into the cup. मैं कढ़ाई में तेल डाल रहा हूँ। इसके लिए आपको पता होना चाहिए कढ़ाई को क्या बोलते हैं। कढ़ाई को बोलते हैं पैन, पी ए एन, पैन। मैं कढ़ाई में तेल डाल रहा हूँ, इसे लिख लेते हैं पूरा, आई एम पोरिंग, क्या डाल रहा हूँ, ऑयल। जब हाउस वाइफ्स घर में खाना बनाती हैं तो इस सेंटेंस को यूज कर सकती हैं। जब वो कढ़ाई में तेल डाल रही होंगी तो वो अपने मुँह से बोल रही होंगी, I am pouring oil into the pan, P A N, pan. इसे पेन नहीं बोल देना, पेन तो ये होता है पेन, पेन नहीं पैन, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट, मैं इशारा कर रहा हूँ। जब आप किसी व्यक्ति को इशारा करते हैं, मान लीजिए आप किसी बच्चे को इशारे से बुला रहे हैं, इस तरह से इशारा करके, तो उस समय आपको इस सेंटेंस को बोलने की जरूरत पड़ सकती है। और हो सकता है आप ये सोच रहे हो कि सर जिस तरह से आपने यहाँ पर हिंदी में लिख दिया इसी तरह से इंग्लिश में भी लिख देते तो आपका टाइम भी खराब नहीं होता लिखने का और हमारा टाइम भी खराब नहीं होता कि हम इतनी देर तक वीडियो को देखते जाएँ। लेकिन ये तरीका नहीं है सीखने का, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि जब मैं लिख रहा हूँ तो आप ये सोच भी रहे हो कि इसे क्या बोलते होंगे। आपको भी तो कुछ आता है, आप अपने मन से सोच रहे हो कि इसे क्या बोलते होंगे, और फिर मैं बताऊँगा लिख लिख के। तो जितनी देर तक आप सेंटेंस को देखेंगे, इंतजार करेंगे, उतना वो चीज़ आपके दिमाग में फिट होगी। यही तरीका होता है पढ़ाने का और यही तरीका होता है सीखने का। इसी तरह से आप सीखेंगे। तो थोड़ा पेशेंस आपको रखना है। मैं इशारा कर रहा हूँ I am इशारा करने को कहते हैं जेस्चर। I am gesturing, मैं इशारा कर रहा हूं। मैं आंख मार रहा हूं। आंख मारने को क्या कहते हैं जरा सोचिए, तब तक मैं लिखता हूं। विंक, विंक मतलब आंख मारना, तो आईएनजी फॉर्म लग जाएगी क्योंकि रहा हूं, रही है, ये सब कह रहा हूं मैं। I am winking. मैं जिद कर रहा हूं। आप किसी चीज के लिए जिद करते हैं कई बार, अपने पापा के साथ, अपनी मम्मी के साथ। इस सेंटेंस को कैसे बोलें? जिद को बोलते हैं स्टबन होना, कि आप स्टबन हो रहे हैं, तो इस सेंटेंस को बोला जाएगा I am being stubborn. मान लीजिए आप अपनी मम्मी से पॉकेट मनी मांग रहे हैं, मम्मी नहीं दे रही हैं, बहुत देर तक आप बोले जा रहे हैं, तो एक तरह से आप क्या हो रहे हैं, आप जिद कर रहे हैं। I am being stubborn. मैं माफी मांग रहा हूं, मैं माफी मांग रहा हूं, सोचिए क्या बोलेंगे इसको। देखिए माफी मांगना मतलब सॉरी कहना, तो ऐसा कह सकते हैं I am saying sorry, I am saying, मैं कह रहा हूं सॉरी। लेकिन ये स्टैंडर्ड तरीका नहीं है, आपको ऐसे नहीं बोलना है इंग्लिश, आपको क्या बोलना है, माफी मांगना मतलब अपोलोजाइज, अपोलोजाइज करना। I am apologising, I am apologising, ये है स्टैंडर्ड तरीका। मैं कुंडी लगा रहा हूं, कुंडी लगाना को क्या कहते हैं सोचिए। कुंडी लगाना मैंने आपको डे वन की वीडियो में बताया था, बोल्ट करना। I am bolting. तो जब आप कुंडी लगा रहे होंगे तो आप बोलोगे अपने आप से I am bolting. मैं बचा हुआ खाना फ्रिज में रख रहा हूं। ऐसा होता है कि खाना बच गया, आपने उसे फ्रिज में रख दिया कल सुबह के लिए, बचा हुआ खाना मैं रख रहा हूं। I am putting, I am putting, मैं पुटिंग कर रहा हूं, रख रहा हूं। क्या रख रहा हूं? बचा हुआ खाना, उसे बोलते हैं left over food. I am putting the left over food, कहां रख रहा हूं? फ्रिज में, into the fridge. Next sentence, मैं दीवार पर सहारा ले रहा हूं। सहारा लेना, सहारा लेना को क्या कहते हैं? मैं दीवार पे सहारा ले रहा हूं। जब भी आप किसी चीज का सहारा लें, जैसे आप दीवार पे सहारा लेके खड़े हो जाएं, या फिर आप कोई टेबल है उस टेबल पे ऐसे हाथ रख के सहारा लेते हुए खड़े हो जाएं, किसी भी चीज पे सहारा लेते हुए खड़ा होना, लीन, L E A N, आपको हमेशा ऐसे ही बोलना है। I am leaning, मैं लीन हो रहा हूं, यानी कि मैं सहारा ले रहा हूं। अब किस चीज पे ले रहे हैं? दीवार पे, तो आप कह देते हैं ऑन द वॉल।
अगर किसी व्यक्ति पे सहारा ले रहे हैं तो on you, I am leaning on you. और किसी के कंधे पे सहारा ले रहे हैं और आप कहना चाहते हैं कंधे पे, तो आप कहिए I am leaning on your shoulder, इस तरह से, ठीक है। मैं मेहनत से जी चुरा रहा हूं, ऐसा हो सकता है आपका दिल जानता है, हालांकि आप दूसरे को बताएंगे नहीं बात, लेकिन आपका दिल जानता है आपको मेहनत करने का मन नहीं कर रहा है। पापा ने कहा यहां पर काम करो, यहां खुदाई करो पूरी, आपका मन नहीं कर रहा है और आप वहां से कट रहे हैं इधर उधर चुपचाप से। तो आप अपने आप से बोलिए मैं मेहनत से जी चुरा रहा हूं। I am shirking, शर्क मतलब होता है जी चुराना। I am shirking, और किस चीज से जी चुरा रहे हैं? मेहनत से। तो मेहनत से के लिए फ्रॉम नहीं आता। शर्किंग के बाद आपको बोलना कैसे, मैं आपको एग्जैक्ट बता रहा हूं। I am shirking the hard work, बस। अब आप ये मत सोचिए कि यहां पर फ्रॉम क्यों नहीं आया, ग्रामर पे नहीं, अभी आपको स्पीकिंग पे फोकस करना है। I am shirking the hard work. मैं शर्ट के बटन लगा रहा हूं। I am buttoning up, buttoning up, button up करना मतलब बटन लगाना। I am buttoning up the shirt, ठीक है। मैं कांप रहा हूं, कांपने को क्या कहोगे आप? ठंड से कांप रहे हो आप, चाहे आप डर से कांप रहे हो, कांप रहे हो तो आपको कहना है I am shivering. शिवर मतलब कांपना, शिवरिंग, I am shivering. तो केवल वर्ड को जानना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसको कैसे यूज करना है आपको बोल बोल के प्रैक्टिस करेंगे तभी सीखेंगे। अच्छा, आगे मूव करते हैं। मैं आलू काट रहा हूं, हो सकता है आप आलू काट रहे हो सकते हैं, तब आपको बोलना है I am chopping. आपको चॉपिंग बोलना है, कटिंग नहीं बोलना है। कटिंग बोल सकते हैं लेकिन आप चॉपिंग बोलने की प्रैक्टिस करिए। I am chopping. अब एक आलू तो नहीं काट रहे हैं, आपके पास कई सारे आलू हैं, तो potatoes. I am chopping the potatoes. ना भी मौका मिले तो मम्मी से कहिए मम्मी आज आलू मैं काटूंगा, और आलू काटते हुए दस बार इस सेंटेंस को बोलिए I am chopping the potatoes, I am chopping the potatoes, I am chopping the potatoes, और तेज तेज बोलने की कोशिश करिए, मुंह से निकालिए इसे। मैं आलू छील रहा हूं, छीलते हैं जब भी आप किसी चीज को पील ऑफ करते हैं, आप peel off. I am peeling off the potatoes, I am peeling off the potatoes. मैं खीरा काट रहा हूं। जब आप खीरा काटते हैं तो जनरली आप ये देखेंगे सैलेड के लिए जब आप खीरा काटते हैं तो ऐसे काटते हैं स्लाइस की तरह। तो आप क्या सेंटेंस बोला करिए, I am slicing बजाय चॉपिंग कहने के, बजाय कटिंग कहने के, आप ये भी कहेंगे चलेगा, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा स्लाइस की तरह काट रहे हैं तो बोलिए I am slicing the cucumber. Cucumber, cucumber मतलब खीरा। अच्छा एक बात और है, जैसे आप चिप्स बनाने के लिए आपकी मम्मी आलू को चिप्स बनाने के लिए काट रही है स्लाइस की तरह, तो वहाँ पर हम कह सकते हैं slicing, she is slicing the potatoes. तो I am slicing the cucumber हो गया। मैं खीरा छील रहा हूं, छीलने को तो पील ऑफ ही कहते हैं, तो सेंटेंस एज इट इज रहेगा, I am peeling off the cucumber. ठीक है, नेक्स्ट, मैं ग्लास को उल्टा कर रहा हूं, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, उल्टा करना कैसे बोलें इस सेंटेंस को। आप दिन में दस बार ग्लास को उल्टा करिए और इस सेंटेंस को बोलिए। आई एम टर्निंग, टर्न कर रहा हूं मैं, I am turning the glass upside down, upside down. उल्टा करना मतलब अपसाइड डाउन करना, ऊपर के साइड को, ऊपर के साइड को नीचे कर देना, टर्न करना। I am turning the glass upside down. और फिर आप जब ग्लास को सीधा करें तो बोलिए I am turning the glass, I am turning the glass right side up, right side up. सीधा वाला जो साइड है ना उसे ऊपर कर रहा हूं मैं, एक तरह का सेंस यही है। मैं ग्लास को उल्टा कर रहा हूं तो I am turning the glass upside down, मैं ग्लास को सीधा कर रहा हूं I am turning the glass right side up. Same इसी तरीके से किताब को अगर आप उल्टा कर रहे हैं तो यानी किताब को आप टर्न कर रहे हैं अपसाइड डाउन, और अगर उसे सीधा कर रहे हैं तो आप उसे टर्न कर रहे हैं राइट साइड अप। तो इन दोनों सेंटेंसेस को मैं लिख लेता हूं और आगे मूव करते हैं। ये जो उल्टा सीधा वाला कॉन्सेप्ट है ये हर जगह लागू होता है, आप इसे प्रैक्टिकली देख सकते हैं। मान लीजिए मेरे हाथ में बुक है, ठीक है, अब मैं कहता हूं ये बुक इस समय सीधी है। अब मैं अगर कहूं कि इस बुक को मैं उल्टा कर रहा हूं तो देखिए मैं कैसे कर सकता हूं। I am turning this book upside down, यानी ऊपर वाला साइड कहां चला गया, नीचे। आई एम टर्निंग ये, I am turning this book upside down, और फिर मैं इसे सीधा कर देता हूं, I am turning this book right side up. तो ये है तरीका। इस तरीके से आपको किसी भी चीज को आप उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा करिए और इस सेंटेंस को दस बार बोलिए, आपको ये सब याद हो जाने वाला है, upside down right side up. अब बात करते हैं, मैं नल खोल रहा हूं। जब आप नल को खोलते हैं यानी टर्न ऑन करते हैं, I am turning, I am turning the tap on, ऐसा बोलिए, ठीक है। वैसे तो आप टर्निंग ऑन, टर्न ऑन मतलब खोलना, लेकिन ऑन का यूज एंड में किया जाता है एडवांस इंग्लिश में। आज आप शुरुआत में भी हैं तो भी इसी तरह रटिए तो आपको आगे भी ये इसी तरह से आप बोलने की आदत आपको हो जाएगी।
और मैं नल बंद कर रहा हूँ, मैं नल बंद कर रहा हूँ, I am turning the tap off, I am turning the tap off. ठीक है, मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। मैं अलमारी में शर्ट डाल रहा हूँ। सबसे पहला ध्यान तो ये रखना है कि आज के बाद आप कभी भी इसे अलमारी मत कहिएगा, इसे कहिएगा एलमिरा, एलमिरा, ठीक है। और या फिर एक वर्ड और यूज होता है इसके लिए, कबर्ड, कबर्ड। लेकिन स्पेलिंग क्या होती है? C U P B O A R D. तो लगता तो ऐसे है कप बोर्ड, कप बोर्ड नहीं, ये होता है कबर्ड। तो या तो आप एलमिरा कहिए या आप कबर्ड कहिए, लेकिन आप कभी भी इसे अलमारी मत कहिएगा, ठीक है। मैं अलमारी में शर्ट डाल रहा हूं, यानी मैं एलमिरा में शर्ट डाल रहा हूं। I am putting the shirt, मैं शर्ट डाल रहा हूं इनटू दी एलमिरा, ठीक है। अगर होता कि मैं अलमारी में अपनी शर्ट डाल रहा हूं तो माय शर्ट, मैं पापा जी की शर्ट डाल रहा हूं, I am putting my father's shirt. मैं अलमारी से शर्ट निकाल रहा हूं, निकालने को मैं क्या कहूं? I am taking out the shirt. Take out मतलब निकालना। I am taking out the shirt, कहां से? एलमिरा से, फ्रॉम दी एलमिरा, ठीक है। मैं अलमारी में टटोल रहा हूं, आप कुछ ढूंढ रहे हैं अलमारी में, टटोल रहे हैं, तो सर्चिंग भी कह सकते हैं, आई एम सर्चिंग, है ना, सर्चिंग कह सकते हैं। लेकिन एक, एक बड़ा ही स्पेशल वर्ड इसके लिए यूज किया जाता है, आई एम ग्रोपिंग। ये एक वर्ड होता है grope, G R O P E. Grope का मतलब होता है टटोलना। जैसे कि मान लो अंधेरा है, आपको कुछ दिख नहीं रहा है और आप इस तरह से टटोल रहे हो, ढूंढ रहे हो कुछ, उसके लिए ग्रोप वर्ड का यूज किया जाता है। तो आप यहाँ पर ग्रोपिंग का यूज करिए, थोड़ा एडवांस आप शुरुआत से ही बनिए। मैं अलमारी में टटोल रहा हूं, I am groping in the almirah. मैं वॉशिंग मशीन में कपड़े डाल रहा हूं। अब डाल रहा हूं तो यानी कि मैं जिस तरह से एलमिरा में शर्ट डाल रहा था तो putting, put, I am putting, कपड़े डाल रहा हूं ना, I am putting the clothes, clothes कहां डाल रहा हूं? वॉशिंग मशीन में, इनटू द वॉशिंग मशीन। मैं वॉशिंग मशीन से कपड़े निकाल रहा हूं, तो फिर से एक बात वही टेक आउट करना, I am taking out the clothes from the washing machine.
from the washing machine. ये डू लिखते हैं ना इस तरह से, इसका मतलब है कि ऊपर वाले जैसा ही नीचे भी। I am taking out the clothes from the washing machine. मैं कपड़े सुखाने डाल रहा हूं। आपने कपड़े धो दिए और अब आप सुखाने जा रहे हैं, सुखाने डाल रहे हैं। मैं कपड़े सुखाने डाल रहा हूं, ये कपड़े सुखा रहे हो आप इस तरह से। तो आप बोलिए I am putting the clothes, I am putting the clothes to dry. ठीक है, यानी मैं कपड़े रख रहा हूं सुखाने के लिए, ड्राई करने के लिए। सेंस वही है, I am putting the clothes to dry. मैं अपनी शर्ट सुखाने डाल रहा हूं, सेम वे में I am putting my shirts, I am putting my shirt to dry. Simple. मैं ये नोट सुखाने डाल रहा हूं, यहां पर भी वही बात है, I am putting this note to dry. ऐसा हो सकता है कि आपके जेब में एक नोट था और आपने कपड़े धोए और वो नोट भी धुल गया, अब आपने उसे निकाला और उसे सुखाने के लिए डाल दिया। I am putting this note to dry. मैं कपड़े उठा रहा हूं, क्या बोले इसको, उठाने को क्या कहते हैं? सिंपल, हो सकता है दिमाग में ना आ रहा हो लेकिन थोड़ा सोचिए। I am picking up, pickup करते हैं ना आप किसी चीज को, पिकअप कर लेते हैं, उठा लेते हैं। I am picking up the clothes. अब जब आपने सुखाने डाल दिए, सूख गए तो उठाएंगे भी ना, तो जब आप उठा रहे होंगे तो इस बात को बोल रहे होंगे I am picking up the clothes, और ऐसे उठा रहे, I am picking up the clothes, I am picking up the clothes. पच्चीस कपड़े पच्चीस बार बोलिए। मैं सामान उठा रहा हूं, आप दिन भर में कोई भी चीज उठा रहे हैं, कोई भी सामान उठा रहे हैं, I am picking up the stuff. अब कोई भी सामान है, कोई स्पेसिफिक आपको नहीं बताना है कि ये पेन है कि लैपटॉप है कि क्या है, तो बोलिए I am picking up the stuff, I am picking up the stuff. कोई भी चीज उठाइए और बोलिए I am picking up the stuff. Next, मैं खाना चबा रहा हूं। चबाने को क्या कहते हैं? चबाने के लिए एक वर्ड यूज किया जाता है चू, सी एच ई डब्ल्यू। लगेगा ऐसे जैसे च्यू, च्यू, च्यू नहीं, चू। आई एम चूइंग खाना, द फूड। अच्छा, चबाने के लिए एक वर्ड और यूज किया जाता है, मैस्टिकेट। तो यहां पर आप मैस्टिकेटिंग कह सकते हैं चूइंग की जगह पे। I am chewing the food या I am masticating the food. मेरे हिसाब से I am chewing the food, आप इसे रट लीजिए और जब जब आप खाना चबा रहे हो, खाना खाते हुए जब चबा रहे हो तो बोलिए I am chewing the food. मैं खाना निगल रहा हूं, निगलने को क्या कहते हैं? स्वालो। I am swallowing the food. लिखना कैसे इसको? स्वॉलोइंग। मैं यहां पर लिख के दिखाता हूं, स्वॉलोइंग ऐसे बोलना है आपको। I am swallowing the food. मैं नाश्ता कर रहा हूं। जब भी आप कुछ खा रहे हैं, नाश्ता कर रहा हूं मतलब सुबह का ब्रेकफास्ट कर रहा हूं, ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, लंच कर रहे हैं, डिनर कर रहे हैं, आपको हमेशा सेंटेंस ऐसे बोलना है, I am having, I am having. नाश्ता कर रहे हो, सुबह का है, आप कहते हो ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट, फास्ट नहीं, ब्रेकफास्ट। मैं लंच कर रहा हूं, I am having lunch, simple. मैं बिस्किट खा रहा हूं, बिस्किट खा रहे हो, खा रहे हो, पी रहे हो, हमेशा ये कहना है I am having क्या, बिस्किट्स। अगर एक बिस्किट खा रहे हो, अगर आपके हाथ पे तीन चार पांच बिस्किट्स हैं और आप कह रहे हो कि मैं बिस्किट्स खा रहा हूं, I am having biscuits, और अगर एक बिस्किट खा रहे हो, केवल एक है आपके हाथ में, I am having a biscuit. मैं पानी पी रहा हूं, यहां पर भी same, I am having water. मैं जूते पहन रहा हूं, पहनने के लिए क्या कहेंगे आप? वियरिंग भी कह सकते हैं, पुटिंग ऑन भी कह सकते हैं, ये ज्यादा इंटरेस्टिंग है। I am putting on the shoes, मैं जूते पहन रहा हूं, ठीक है। पुटिंग ऑन, पुटिंग ऑन की जगह पे आप चाहें तो कह सकते हैं वियरिंग। वियरिंग मतलब भी पहनना, वियर मतलब पहनना, वियरिंग कह सकते हैं, लेकिन पुटिंग ऑन कहने की आदत डालिए, ये ज्यादा एडवांस है। जब आप जूते उतार रहे हैं, I am, मैं जूते उतार रहा हूं, उतारने के लिए आप कहिए take off. I am taking off, taking off the shoes. अच्छा, जिस तरह से आप जूते पहनते हैं या जूते उतारते हैं, पहनने के लिए पुट ऑन कहते हैं। कोई कपड़ा पहने, जूता पहने, कोई बैंड पहन ले, कुछ भी पहने तो पुट ऑन, उतारें तो टेक ऑफ। उसी तरह से मैं शर्ट पहन रहा हूं तो I am putting on the shirt, मैं शर्ट उतार रहा हूं, I am taking off the shirt. इसे लिख देते हैं। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। मैं सब्जी बना रहा हूं। हाउस वाइफ्स के लिए सेंटेंस बड़ा कॉमन है। I am क्या कर रहा हूं, सब्जी बना रहा हूं, I am cooking. इसमें आप कुकिंग का यूज कर सकते हैं, cooking word. I am cooking vegetable, vegetable. यहां पर कुकिंग की जगह पे आप मेकिंग भी कह सकते हैं, बात एक ही है। ठीक इसी तरह से मैं दाल बना रहा हूं, I am cooking pulse या दाल। पल्स की जगह पर इंडियन वर्ड दाल का यूज आप कर सकते हैं। पल्सेस जो होती हैं वो रॉ फॉर्म है, जैसे दुकान से आप दाल खरीद के लाए तो वो पल्सेस हैं, लेकिन जब वो बन रही है तो उसे हम दाल कहते हैं, तो आप दाल कह सकते हैं। मैं चावल बना रहा हूं, I am cooking rice.
मैं रोटियाँ बना रहा हूँ। रोटियों की जगह पे आप चपाती कहिए। I am cooking, I am cooking chapatis, chapatis. अब जब बोलेंगे तभी तो आदत बनेगी। आई एम कुकिंग चपातीस। मैं अपने लिए जूस बना रहा हूँ। अब यहाँ पर आप जूस को कुक तो कर नहीं रहे, तो आप सिंपली मेक कह सकते हैं। आई एम मेकिंग, मैं बना रहा हूँ क्या? जूस। किसके लिए? अपने लिए, फॉर माई सेल्फ। जब भी हमें कहना हो मेरे लिए या अपने लिए तो हमेशा for myself. I am making juice for myself. मैं बर्तन धो रहा हूँ, सिंपल, आई एम वॉशिंग, क्या कहें सोचिए, इसको आप डिशेस कह सकते हैं। बर्तनों को आप डिशेस कहते हैं या फिर आप इसकी जगह पे यूटेंसिल्स भी कह सकते हैं। ये आपकी चॉइस है, ये बेहतर है। आई एम वॉशिंग डिशेस। मैं आटा गूंथ रहा हूँ, गूंथ रहा हूँ यानी ओल रहा हूँ। आई एम नीडिंग, नीड मतलब ओलना या गूंथना। I am kneading the flour. आटे को हम फ्लोर कहते हैं, F L O U R. इसे हमेशा कहना है फ्लोर, फ्लोर, फ्लोर नहीं कहना है। फ्लोर मतलब तो होता है फर्श। I am kneading the flour. मैं पानी की बॉटल भर रहा हूँ। आई एम फिलिंग, भरने को फिल करना कहते हैं। जैसे बॉटल भर रहा हूँ, बकेट भर रहा हूँ, आई एम फिलिंग, क्या भर रहा हूँ? द वाटर बॉटल. हमेशा ध्यान रखना है, बोतल नहीं कहना है, क्या कहना है? बॉटल। आदत डालिए। मैं चाय में बिस्किट डुबा रहा हूँ। डुबाते हैं जब आप इस तरह से, इसे क्या कहते हैं? डिप करना। डिप करिए, डिप। आई एम, मैं बिस्किट डुबा रहा हूँ। I am dipping, D I double P I N G, मैं डिपिंग कर रहा हूँ, डिप कर रहा हूँ। आई एम डिपिंग क्या? बिस्किट। अब एक बिस्किट मेरे हाथ पे है जिसे मैं डुबा रहा हूँ। I am I am dipping a biscuit into the, किसमें? इनटू द चाय में, इनटू द टी। ठीक इसी तरह से मैं पानी में अपनी उंगली डुबा रहा हूँ। आई एम डिपिंग, क्या डुबा रहा हूँ? अपनी उंगली। I am dipping my finger into the water. आप एक काम कर सकते हैं, जैसे कुछ एक्शंस आप खुद करके देख सकते हैं। आप पकड़िए अपने हाथ पे, जब भी आप चाय पी रहे हो, बिस्किट लीजिए और उसको डुबाते वक्त इस सेंटेंस को बोलिए, मैं चाय में बिस्किट डुबा रहा हूँ। इंग्लिश में बोलिए, I am dipping a biscuit into the tea, I am dipping a biscuit into the tea. ऐसा आप 10 बार 15 बार बोलेंगे तो आपको याद हो जाएगा। सेम वे में ये कर सकते हैं, पानी में अपनी उंगली डुबाइए और इसको बोलिए, I am dipping my finger into the water. Next, मैं मेकअप कर रही हूँ। मेकअप को आप अप्लाई करते हैं तो हमेशा बोलना है आई एम अप्लाइंग क्या? Makeup. I am applying makeup. ये कुछ चीजें हैं बड़ी इंटरेस्टिंग। अभी देखिए, मैं काजल लगा रही हूँ, यहां पर भी क्या आएगा? I am applying kajal. मैं अपने बालों में तेल लगा रहा हूं, यानी अप्लाई कर रहा हूं ऑयल। I am applying, जब भी आप तेल लगा रहे हैं ऐसा बोलिए, I am applying oil to, to my hair. अब ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है, आपको लगेगा कि यहां पर टू की जगह पे ऑन कह सकते हैं, आप कह सकते हैं, कह सकते हैं टू या ऑन, दोनों में से जो आपका मन करे वो आप कह सकते हैं, गलत नहीं है। मैं अपने चेहरे पर सनस्क्रीन लगा रहा हूं, I am applying sunscreen on my face. मैं घाव में मरहम लगा रहा हूं, घाव में मरहम, यहां पर भी आप मरहम को अप्लाई कर रहे हैं, इस तरह से अप्लाई कर रहे हैं, I am applying. अच्छा, मरहम को क्या कहते हैं? मरहम, क्रीम, क्या कहते हैं उसको? Ointment on the wound. Wound मतलब घाव, या फिर इंजरी भी कह सकते हैं, कोई इंजरी हो गई उस पर लगा रहे हो तो ऑन द इंजरी भी कह सकते हैं। मैं दांत ब्रश कर रहा हूं, ये तो बहुत ही सिंपल है, डे वन के वीडियो में बताया था मैंने। I am brushing my teeth. मैं दाढ़ी बना रहा हूं, यानी मैं शेव कर रहा हूं, I am shaving. मैं पूजा कर रहा हूं, पूजा करने को क्या कहते हैं? सोचिए, वर्शिप करना, I am worshipping. मैं अपने बच्चे को सुला रहा हूं, I am putting. Putting मतलब वैसे तो रखना होता है ना, अब मैं रख रहा हूं वो सेंस नहीं है, लेकिन इस तरह से सेंटेंस को बोला जाता है तो आपको भी ऐसे ही याद कर लेना है। मैं अपने बच्चे को सुला रहा हूं, I am putting my child, या I am putting my kid, child की जगह पे किड भी कह सकते हैं आप। I am putting my child to sleep. ऐसे ही सेंटेंस को इंग्लिश नेटिव बोलते हैं, आपको भी ऐसे ही इसको रट लेना है। और जब भी आप अपने बच्चे को सुला रहे हो ये सेंटेंस आपको बोलना है, I am putting my child to sleep. मैं घड़ी उतार रहा हूं, मान लीजिए घड़ी लटकी हुई है दीवार पे, आप उसे उतार रहे हैं, यानी आप उसे टेक डाउन कर रहे हैं। I am taking down क्या? घड़ी को, घड़ी को क्लॉक कहते हैं, I am taking down the clock. अच्छा, घड़ी की जगह पे कुछ भी हो सकता है। मान लीजिए कि फोटो फ्रेम लगा हुआ है, आप उसको उतार रहे हैं तो आप कह सकते हैं I am taking down the photo frame. या फिर कोई वॉल पेंटिंग है, दीवार की पेंटिंग है, आप उसको उतार रहे हैं तो आप कह सकते हैं I am taking down the wall painting. तो किसी भी चीज को दीवार पे जो लगा हुआ है उसको उतार रहे हैं तो आप क्या कहेंगे? टेक डाउन। अच्छा, यहां पर एक थोड़ा सा मैं आपको एक आइडिया दे दूं, जैसे यहां पर क्या है, वर्शिपिंग, ठीक है, वर्शिपिंग की एक स्पेलिंग ये भी होती है, वर्शिपिंग। अगर आप टाइप करेंगे इंटरनेट पे, जीमेल पे या कहीं पे भी ईमेल पे टाइप करेंगे तो सजेस्ट करेगा ये, क्योंकि ये जो है ये यूएस वे है लिखने का। ये बोल, बोलने का तो खैर सेम होता है वर्शिपिंग, लिखने का तरीका अमेरिका में, यूएस, यूनाइटेड स्टेट्स, और ये जो तरीका है ये ब्रिटिश इंग्लिश में, यूके, यूनाइटेड किंगडम। तरीके दोनों सही हैं, आप ये लिखें ये लिखें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि बोलने से मतलब है बोल आप बिल्कुल सेम रहे। नेक्स्ट स्लाइड पर मूव करते हैं। मैं ऑफिस जा रहा हूं, ये तो बहुत ही सिंपल है, I am going to office. लेकिन जब आप ऑफिस से निकल रहे हैं, मैं ऑफिस से निकल रहा हूं, निकल रहा हूं मतलब मैं छोड़ रहा हूं ऑफिस को, निकल रहा हूं, आई एम लीविंग। छोड़ने का मतलब ये नहीं है कि आपने परमानेंट अब जाना छोड़ दिया है, लेकिन आज के लिए छोड़ रहे हो। आज आप शाम को छह बजे आपकी छुट्टी हो गई, आप निकल रहे हो, आई एम लीविंग ऑफिस। मैं दिल्ली जा रहा हूं तो simple I am going to office की जगह पे I am going to Delhi. यहां पर मैंने डी बड़ा क्यों किया, डी कैपिटल क्यों लिखा, क्योंकि किसी भी सिटी का नाम इसको हमेशा आप कैपिटल लेटर में स्टार्ट करते हैं। मैं दिल्ली से निकल रहा हूं, अब यहां पर एक तरह से आप दिल्ली से लीव हो रहे हैं, आई एम लीविंग दिल्ली। तो जब आप कहीं भी जा रहे हो तो गोइंग टू, कहीं से निकल रहे हो, वहां से छोड़ रहे हो, आप निकल रहे हो तो लीविंग। मुझे गुस्सा आ रहा है, सोचिए कैसे बनाएंगे इस सेंटेंस को। I am, I am getting angry, मुझे गुस्सा आ रहा है, आई एम गेटिंग एंग्री। कुछ हद तक सेंस एंग्री की जगह पे अनॉइड भी कह सकते हैं। सेंस लगभग लगभग सेम ही आ रहा है कि मुझे थोड़ा सा बुरा लग रहा है, खराब लग रहा है, गुस्सा आ रहा है, आई एम गेटिंग अनॉइड। मुझे फ्रस्ट्रेशन हो रही है, I am getting frustrated, I am getting frustrated. मैं टाइम देख रहा हूं। आप सुबह उठ रहे हैं, किसी भी टाइम पे आप टाइम देखते हैं तो आप टाइम को देख रहे होते हैं, उस टाइम पे आप बोल सकते हैं मैं टाइम देख रहा हूं, तो कैसे बोलेंगे? आई एम लुकिंग टाइम नहीं, आई एम सीइंग टाइम नहीं, I am watching the time, I am watching the time. ये स्टैंडर्ड तरीका याद कर लीजिए। मैं मूवी देख रहा हूं तो ये तो सिंपल है, I am watching a movie. Movie को आप देखते हैं और ऑब्वियस सी बात है आप एक मूवी देख रहे हैं, भले आप बोल नहीं रहे हैं कि एक मूवी देख रहा हूं, लेकिन बोलना ऐसे I am watching a movie. मैं तुम्हें देख रहा हूं। जब आप किसी व्यक्ति को देखते हैं, किसी चीज को देखते हैं, तो वहां पर आप क्या कहें?
I am looking at you. Look के साथ में एट जरूर लगाइए। आई एम लुकिंग यू नहीं, I am looking at you. मैं तुम्हारा होमवर्क देख रहा हूं। आई एम क्या, लुकिंग एट योर होमवर्क। अच्छा, जब आप किसी का होमवर्क देख रहे हो, हो सकता है कि आप उसके होमवर्क को एक तरह से चेक कर रहे हो, तो चेक करने के सेंस में आप लुकिंग एट की जगह पे चेकिंग भी तो कह सकते हैं। I am checking your homework. आप अपने भाई का, अपनी बहन का, अपने बच्चे का, किसी का भी होमवर्क चेक कर रहे हैं तो इस सेंटेंस को जरूर बोलिए। अच्छा, जो सुनेगा उसे भी तो इंग्लिश सीखने को मिलेगी कि अच्छा ऐसे बोलते हैं, I am checking your homework, I am checking your homework, और चेक करो। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। ये हमारी आज की आखिरी स्लाइड है, लास्ट के टेन सेंटेंसेस हैं। मैं मजाक कर रहा हूं। जब भी आप किसी के साथ कोई मजाक करें, कुछ भी झूठ मूठ बोलें, उसके बाद आप कहें I am kidding, I am kidding. मैं टेबल को घसीट रहा हूं। किसी भी चीज को खिसकाते हैं आप घसीटते हुए, कुछ भी चीज, या जब आप लिखते हैं पेन से आप घसीट रहे हैं पेन को, घसीटने को ड्रैग कहते हैं। आई एम ड्रैगिंग, क्या घसीट रहे हो आप? टेबल को। I am dragging the table. ठीक है, मैं मजे कर रहा हूं, मजे कर रहा हूं यानी एंजॉय कर रहा हूं। वैसे तो आप कह सकते हैं आई एम एंजॉइंग, लेकिन थोड़ा एडवांस, थोड़ा बढ़िया लगेगा अगर आप ऐसा कहें आई एम हैविंग फन। ये बेहतर है, आई एम हैविंग फन। मैं बोर हो रहा हूं, आई एम गेटिंग बोर्ड। इसी तरह से बोलिए, रट लीजिए, आई एम गेटिंग बोर्ड। दिन में दस बार ऐसा हो ही जाता होगा कि कभी आप बोर हो रहे हैं, दस नहीं तो एक दो बार तो हो ही जाता है कि आप खाली बैठे हैं, बोर हो रहे हैं। आई एम गेटिंग बोर्ड। मैं ज्यादा सोच रहा हूं। किसी किसी बात को आप कुछ ज्यादा ही सोच लेते हैं जिसकी वजह से आप ट्रबल भी होते हैं, परेशान भी होते हैं। इसके लिए सबसे अच्छा वर्ड रहेगा over thinking. I am over thinking. मैं तुम्हें याद दिला रहा हूं। अगर होता मैं तुम्हें याद कर रहा हूं, आई एम मिसिंग यू, मिस कर रहा हूं मैं तुम्हें, लेकिन मैं तुम्हें याद दिला रहा हूं, आज तुम्हारा होमवर्क है उसे कंप्लीट करना है, मैं तुम्हें याद दिला रहा हूं, यानी कि मैं तुम्हें रिमाइंड करा रहा हूं, आई एम रिमाइंडिंग यू।
मैं ढोंग कर रहा हूं, यानी मैं गलत दिखा रहा हूं, जो मैं हूं नहीं वो मैं दिखा रहा हूं, यानी मैं प्रिटेंड कर रहा हूं। जैसे कि आपको ऑफिस नहीं जाना है, आप अपने बॉस को फोन करते हैं, झूठ मूठ की बात बताते हैं कि मेरी तबीयत आज ठीक नहीं है, थोड़ा आवाज़ डाउन रखते हैं, लो रखते हैं, तो एक तरह से आप ढोंग कर रहे हैं, प्रिटेंड कर रहे हैं। I am pretending. मैं शर्मा रहा हूं। शर्माने को शाय, जैसे कोई व्यक्ति बहुत शर्माता, कहते हैं ना बड़ा शाय है, तो कैसे बनाएं इस सेंटेंस को, कैसे बोले मैं शर्मा रहा हूं? क्या इसको ऐसे कहते हैं I am shying? ऐसा कहना ठीक रहेगा? बिल्कुल नहीं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये कई बार मिस्टेक कई लोग करते हैं, I am shying, shying नहीं, हमेशा इस सेंटेंस को इस तरह से इंग्लिश नेटिव बोलते हैं, हमेशा feeling, I am feeling shy. ठीक है, तो आप इसे बिल्कुल ऐसे ही रट लीजिए। कभी भी आप शर्माएं किसी बात पे तो बोलिए I am feeling shy. मैं बेसब्र हो रहा हूं। बेसब्र यानी कि इंपेशेंट, जिसके अंदर सब्र ना हो, अधीर हो जो। I am getting, यहां पर गेटिंग का ही यूज किया जाता है, इंग्लिश नेटिव ऐसे ही बोलते हैं, आपको ऐसे ही रट लेना, I am getting impatient. जैसे आपका रिजल्ट आने वाला है, आपसे इंतजार नहीं हो रहा है, सब्र नहीं हो रहा है, तो आप कह रहे हैं मैं बेसब्र हो रहा हूं, I am getting impatient. मैं अपना दिन खराब कर रहा हूं। खराब कर रहा हूं मतलब क्या कर रहा हूं मैं अपना दिन? फालतू बैठा हुआ हूं, इंग्लिश की वीडियोस ही देख लेता, कुछ इंग्लिश राइटिंग कर लेता, रीडिंग कर लेता, वॉचिंग कर लेता, लेकिन मैं नहीं कर रहा हूं, मैं अपना दिन खराब कर रहा हूं। I am spoiling, spoil कर रहा हूं मैं अपना दिन, I am spoiling my day. जब भी आप फालतू बैठे हो, कुछ काम नहीं कर रहे हो, बोलिए इस सेंटेंस को, I am spoiling my day, और फिर लग जाइए काम पे। तो आज के इस वीडियो में हमने 100 सेंटेंसेस ऐसे देखे जो हमारी डे टू डे लाइफ में जो एक्टिविटीज हम करते हैं, आज के बाद जब भी उन एक्टिविटीज को करेंगे तो हम बोल रहे होंगे उन एक्शंस को। ठीक है गाइस, ये सभी सेंटेंसेस कहाँ पे मिलेंगे आपको लिखे हुए? आप जाइएगा मेरी वेबसाइट पे www.spokenenglish.guru पे, वहां पर आपको देखेगा English speaking कोर्स, इस पे आप जाइएगा, वहां पर day 1, day 2, day 3 एक सीक्वेंस में वीडियोस हैं और सभी वीडियोस की स्क्रिप्ट्स धीरे-धीरे वहां पर अवेलेबल होती जाएंगी। तो फिलहाल चूंकि आज का वीडियो था English speaking course day 3, तो डे 3 में जाइएगा, उसके अंदर आपको वीडियो भी दिख जाएगी और साथ ही साथ ये सभी सेंटेंसेस भी दिखेंगे। और मैं कोशिश करूंगा कि इस तरह के बहुत से सेंटेंसेस एक्टिविटीज से रिलेटेड वहां पर मैं टाइम के साथ में अपडेट करता रहूं, ताकि आप इन फ्यूचर भी आएं तो आपको बहुत बेनिफिट मिले, कुछ नई नई चीजें वहां पर दिखे। अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और शेयर जरूर करिएगा कम से कम एक व्हाट्सएप या फेसबुक ग्रुप में, ताकि देश के छोटे से छोटे गांव के स्टूडेंट्स तक ये वीडियोस पहुंचे और उन्हें भी इसका फायदा मिले। और कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि आपको इस वीडियो से क्या सीखने को मिला। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।